जल्दी सोचो, आप लोग उनके पास ज्यादा वक्त नहीं है अब लक्ष्मी और उसके वच्चे की भी तो जान बचानी है ना? मैं तयार हूँ माँ, हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है सरस्कती लक्ष्मी का उपरेशन स्यादा ज़रूरी है मुझे तुपारी शर्थ मंदूर है पवित्ता चलिए सावित्री बेन अब इंतिजार किस बात का है? शर्थ पूरी कीजी शर्थ तुपारी शर्थ लुग्जाई यह मा? मा, मा, आप यह क्या कर रहें? मा, आपको किसी के भी सामदे, कुटने टेकने की कोई जरुवत नहीं है मा, लक्षमी के लिए पैसो का इंतिजाम हो गया है कहा से आई इतने पैसे? मीवी, तुमया बात में बताती हूँ मा, आपएशियन के पैसे यह जमा करवा दिये और डॉक्टर्स ने आपएशियन भी शुरू कर दिया हमें पॉरान आपएशियल चलना चाहिए चली बाह முடியது, முடியது! आपको, मेरे पेट्टिक, उसके आने वाले बच्चे की रक्षा करनी होगे, उन्दोनों को बचाना होगा, यह जिद्ध है, सावित्र के, रक्षा करो मेरे मेटे के, बच्चा लवुसे. दॉक्टर साब, सब, सब ठीक है ना? बिल्कुल ठीक है, आप सब को मुबारक हो, बेटी हुई है. लक्ष्मी के घर, लक्ष्मी का जनम हुआ है. डॉक्टर, मेरे बेटी के ना? अहां, वो भी बिल्कुल ठीक है. फिलाल मैंने लक्ष्मी को दवाईया दी है, इसलिए वो आराम कर रही है. आप खुलते ही, आप लोग उससे मिल सकते हैं. ठीके बैटी, अधाटी रोग्ष्मी के लिए नहीं आरा मेरे जान के 20,000 जसी मोटी रकम इन लोगों के पास आई कहां से? पता नहीं, रसिली बाई, वो मसीहा कौन है? मेरे जान, कहीं युवराज तो इन लोगे मदें तहीं कर रहा है? नहीं नहीं, रसिली बाई, युवराज तो मेरी मुठी में है, और उसके इतनी हिम्मद भी नहीं है कि वो मुझ से बिना पूछे इतना बड़ा कदम उठाए, तो फिर कौन हो सकता है? कोई न कोई तो जरूर है, पस, अब हमें जल्द से जल्द ये पता लगाना होगा, कि आखिर ये कोई है कौन? चलो एक संकट तो टला, लक्षमी और उसका बच्चा सही सलामत है लेकिन दीदी, मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है एक गंटे में इतने सारे पैसे कहां से आये? यही सवाल तो मैं तुम से पूछने वाली थी लेकिन हमें इसके बारे में पूछ नहीं मालू तो फिर कहां से आये इतने सारे पैसे? यह पैसे यहां से आये है, माँ कौरी, तुमने इससे पैसे क्यों लिये? तुम जानती हो ना, यह हमें छोड़के चली गई थी. सरासी तकलीफ क्या हुई, इसने तुम मुही भीड़ लिया. दीदी, आप लोग इसे गलत समझ रहे हैं. वो घर छोड़कर जरूर गई थी, और सिफ इसी लिए, ताकि वो हमारे और हमारे परिवार की मदद कर सके, उस पवित्रा को मूत और जवाब दे सके. दीदी, चान्दी ने क्या कुछ नहीं किया हमारी मदद करने के लिए? तो क्या मैं भूम की जगे दाट्स का पड़िशन में सारे साती है? जानवी, अकेली समसे लड़ती रहे, इतनी सारी मुश्किलों के सामना किया तुम्हें, और मैं, मैं तुम्हें गलत समझ के कोस्ती रहे, बड़ी बेहन होते हुए भी, मैं तुम्हें समझ नहीं पाई, जानवी. मुझे माफ करतो, जानवी. मुझे माफ करतो. मुझे माफ कर मुझे शर्मेंधा पद करूए. अपना पन्दी क्या होता है? कियार किसे कहते है, इसब तो यहां कर्ज एका है मैंने. मैं तो बस अपना फर्स निभाने की कुशिश कर रहे है. आप लोगों कत इतना कर्ज है मुझ पर कि मैं साथ जन्मों भी कर्ज है. जाब बस. हम सब मासिया बन गई है. मुझे गर्व है मेरी बेटियों पर. आज तुमने यह साबित कर दिख्या कि मुश्किल वक्त में कैसे एक दुसरे के साथ रहना है. जोन्नू, देखो तो इसने अपनी आखे भी खोली है. ए, तुम्हे जब सुसू करना हो ना तुम मुझे बता देना. मैं तुम्हे इसमियती के पास दे दूगी. वा, दीजे ना. संभल करा, यती. ला, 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 कि अब कैसा मैसुस हो रहा है सावित्री जी अब होस्पिटल की फॉर्मलिटीस पूरी कर दीजिए और लक्षमी को आप आज ही घर ले जा सकते हैं चानवी जो तुमने मेरे और मेरी बच्ची के लिखिया है उसको शुक्रिया कैसे अदा करो शुक्रिया मत गो दिदी बस अपना ख्याल रखो और अब तुम हम सब के साथ गरोड़या निवास चलोगी हमसे दूर रहने की कोई जरूरत नहीं है है ना मैं चलना तो चाती हूँ और अब भी नहीं मैं भी वापस नहीं आ सकती है और रादर जी का इक कर्ज है मुझ पर मुझकिल वक्त में मेरी बहुत मदद की थी आज उने मेरी मदद की सरोत है जब तक मैं उनको तकलीफ से दूर नहीं कर देती मैं मैं वापस नहीं आ सकती है आज तुम्हारे बापुजी होते तो वो बहुत खुश होते है बगवान तुम्हें हर मकसद में कामयाविते है दी वो मैं अपने परिवार के लिए एक और चीज़ करना चाहती थी बोलो दीदी कुछ पैसे है मेरे पास शिती जेजु की समानत के लिए नहीं चाहती मैं तुम्हारा शुक्रियादा कैसे खर हो जाने नहीं दीदी बैस आपका आशिरवात चाहे मेरी जान चाय में वो मज़ा ही नहीं मज़ा होगा भी कैसे रसी लिभाई नौकरों को तो हमने चुटी दे रखी है और धर के लोग कल से गायब है परसो बात चाय बनानी पड़ी ऐसा लग रहे है इसे हातों में चाले ही पड़ जाएंगे झाले ही जाएंगे लक्षमे अब जल्दी से अपना पहला कदम इस घर में रखो अरे रुको रुको बच्ची का पहला कदम है ऐसे कैसे रख सकते हैं हाँ हाँ तुम सब यही रुको अरे हावेशू थायू अरे बुआ हमारी लादली रानी का पहला कदम है ना इस घर में तो आरती होगी पूजा होगी है ना है लोग घर में पहला कर दो आरती है लोग लाज आलाइ लाला... कर दो कर दो कर दो कर दो मुझा पुरायक ही में यह भागि लक्षमी हमारे परिवार में बरकर और खुश्यों के सौगार लेकर आएगे चल रुको रुको कि या था ये सब ये मेरा घर है और मेरी इज्याजत के बगैर तुम लोगों ने ये सब करने के बारे में सोचा भी कैसे मेरी जान ये तो हद हो गई बेशर्मी और मनमानी की मनमानी पवित्रा के सामने नहीं चलती मेरे घर में किस से पूछ कर ये सारा इंतिदाम किया और ये क्या तमाशा था पवित्रा हम सब जानते हैं कि ये तुम्हारा गर है लेकिन ये आरती बच्चे के घर में पहले कदम रखने की रसम इस सब की तैयारी हमने अपने दम पे की है ना ही तुम्हारी कोई चीज इस्तमाल की है और ना ही तुम्हारे सामने हाथ पहलाएं ने राद को कौन हो सकता है और जसा तुम्हारी तुम्हारी कि पवित्रा रसिली भाई ने देख ले तो मुसीबत हो जाएगी, तुम यही रुको, मैं आती हूँ मा, मा ते को तो कौन आया है, जानवी, मेरी बहन, कैसी है तू, और यहां कैसे आना हुआ, हाँ, और वो भी इतनी रात को, सब ठीक तो है ना, जानवी, हाँ, बड़ी मा, सब ठीक है, वो मैं कल राश्विप्रा से कुछ दिनों के लिए भाहर जा रहे हूँ है, इसलिए सोचे जाने से पहले एक बार अपने परिवार से मिल लो, राश्विप्रा से बाहर, कहां, वो दीदी में नंद गाओ जा रही होगा, लेकिन तू, रहोगी कहां, वहां किसी को जानती भी नहीं तू, मा, वो मैंने आपको राधाजी के बारे में बताय था ना, तू बस, उन्ही के साथ जा रहे है, जाना जरूरी है क्या, मा, उनका हम पर बहुत आइसान है, और उस आइसान को चुकाने का वक्त आ गया है, उनके नुपूर नित्र केंडल को मेरी जरूत है, और उन्हें अकिला छोड़कर में अपने फर से पीछे नहीं हटना चाहती है, और वैसे मेरी जान्दी, तुम्हारे इस वर्स में भगवान तुम्हारा साथ सरूर देगा है, जान्दी, जाने से पहले अपनी माँ से नहीं मिलना चाहोगी, मैं इनका अबेन बहुत खुश होगी तुमसे मिलकर, नहीं बड़ी मा, मा मुझे कभी नहीं समझ पाएगी, मा अगर में समझ जान्दी, तो वह यहाँ आप लोगों के साथ रह रही होती, और वैसे भी मैं, आप सब को जैशी कृष्णा क्याने आए थी, अच्छा माँ जान्दी कहां चली गए थी मुझे छोड़कर, कैसी हो तुम, तुम यहां आई हो, मुझे बता है तो होता मैं राज विबला से कुछ दिनों के भाहर जा रही हूँ, इसलिए सब कुछ जैशी कृष्णा के ने आई थी, कहां चा रही हो तुम, ऐसी क्या जरूत आपड़ी, किसी का सपना पूरा करना है, किसी का कर्स चुकाना है, नहीं, तुम कहीं नहीं जाओगे, जान्दी, तु तुम वापस आजाओ, तुम्हें दर-दर की ठुकरे खाने की कोई जरूत नहीं है, तुम मेरे पास रहो, अपनी महा के पास, मेरे कमरे में, सारे आईशो और आम के साथ, जब मेरा परीबार पोरे हालात से कुछ रहा हो, तुम मैं आईशो और आम के साथ कैसे रह सकती शायद इसलिए हमारी सोच नहीं मिलती, इसलिए आप कभी नहीं जान सकती कि मैं क्या चाहती हूँ और मेरी क्या सपने है, शायद आप कभी जान नहीं सकती, यह जान भी क्या है मैंने अपसे कहा था रामा, कि यह मुझे कभी नहीं समझ पाएंगे, समझा तो सिर्फ आपने मुझे है, इसलिए मेरी सिर्फ एक ही मा है, और वो है आप और वो है आपस्वाद सकती कि मुझे हा दो है